मेरा प्रश्न भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से है। सर 400 पार का दावा तो कर दिया आपने, लेकिन दो करोड़ रोजगार का क्या होगा और जो 38 परसेंट आई को जॉब नहीं मिली उसका क्या होगा? आपके अच्छे दिन तो आ गए, आप तो एक करोड़ का गूगल ऐड कर रहे हो, हमारे अच्छे दिन कब आएंगे ये बता दो।
भाई पूरे देश के अच्छे दिन आ गए। आप गूगल रखे हुए हैं मोबाइल में, जरा खोलिए स्कॉच स्कॉच की रिपोर्ट खोलिए जरा।
कब हो गया ये? कब हुआ कब?
दोस्तों आज तक के हल्ला बोल में दिल्ली के छात्रों ने बीजेपी प्रवक्ता को आईना दिखा दिया। दोस्तों बीजेपी प्रवक्ता से छात्रों ने महंगाई और बेरोजगारी पर ऐसे ऐसे सवाल पूछे जिसे देख मालूम हुआ कि वाकई देश के नौजवान आज महंगाई और बेरोजगारी को लेकर परेशान हैं। आपको बता दें, आज तक के शो हल्ला बोल में बीजेपी प्रवक्ता और कांग्रेस प्रवक्ता और राजनीतिक विश्लेषक मौजूद थे। दोस्तों इसी बीच स्कूल के छात्र ने बीजेपी प्रवक्ता से कहा कि आपने 400 पार का दावा तो कर दिया, लेकिन दो करोड़ रोजगार का क्या? आपके अच्छे दिन तो आ गए, मगर हमारे अच्छे दिन कब आएंगे? दोस्तों स्कूल के छात्रों ने बीजेपी प्रवक्ता से ऐसा ऐसे सवाल कर डाले जो देखने लायक हैं।
स्कॉच आप देखिए, स्कॉच स्कॉच कमेटी जो इसने रिपोर्ट दी है कि अरे भैया एसओसी सीधे
स्कॉच कहां से आ गया?
भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से कि जो अनुसूचित और पिछड़ा वर्ग है जो आज आर्थिक रूप से सक्षम हो चुका है, उसे उसके बाद भी आरक्षण क्यों दिया जा रहा है? और जब वो परीक्षा में बैठते हैं तो वो सामान्य वर्ग के श्रेणी में स्थान प्राप्त कर लेते हैं।
सोच रहे हैं कि अजय आलोक जी गर्म कोयला हाथ में उठा लेंगे।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
सर मेरा सवाल बीजेपी के प्रवक्ता से है। सर आपने कहा कि आपने रोजगार बढ़ाए हैं, लेकिन मैं पूछना चाहता हूं कि जब आप सत्ता में आए थे तो 2014 में केंद्र के अंतर्गत 2 लाख पद रिक्त थे, लेकिन अब 2024 आ गया है और वही पद रिक्त बढ़ के 9 करोड़ बहत्तर लाख हो गए हैं, तो वो सरकारी पद आप भर क्यों नहीं रहे हैं? आपने सबसे बड़ी समस्या आपकी ये है कि महंगाई, बेरोजगारी।
आपको ये नंबर कहाँ से मिला कि 9 करोड़ बहत्तर लाख?
ये सब दोगलापन है, मैं तेरा दोगलापना उतारता हूँ।
मेरा सवाल अजय सर से है। अजय सर, पहली बार मैं ऐसा देख रहा हूँ कि विपक्ष की घोषणा पत्र की ज्यादा चर्चा हो रही है, लेकिन बीजेपी वालों की घोषणा पत्र में क्या लिखा हुआ है, अगले पाँच साल में क्या होगा उसका कुछ नहीं पता है। ये बताया जा रहा है कि दो हज़ार सैंतालीस में हम डेवलप देश होंगे, अगले पाँच साल में हम क्या करेंगे वो बता दीजिए।
चार करोड़ घर बना के दे चुके हैं और तीन करोड़ घर और बना के देंगे अगले पांच साल में। मोदी जी कहते हैं ये मेरी गारंटी है, तो गारंटी है। अगर हम एक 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 करके अगर हम तमाम चीज विश्व स्तरीय इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, अगर हम कहते हैं कि तीसरी अर्थव्यवस्था हम इस बार बन के रहेंगे तो ये मोदी जी की गारंटी है। अगर हम कहते हैं कि 10 करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाएंगे तो ये मोदी जी की गारंटी है। लेकिन चर्चा चक्कर क्या है ना, हमारे घोषणा पत्र पे ये चर्चा नहीं करते हैं, चर्चा खराब चीजों की होती है। कम्युनिस्ट पार्टी कहती है हम सत्ता में आएंगे, घमंडी आएगा तो हम अपना न्यूक्लियर स्टॉक खत्म कर देंगे। क्या हमें अपने एटम बम खत्म करने चाहिए? नहीं, लोग खत्म करेंगे भाई साहब। इस पर आशुतोष जी कुछ नहीं बोलेंगे कम्युनिस्टों के बारे में, ये कहेंगे कि पर्सनल लॉ बोर्ड स्ट्रेंथनिंग करेंगे। क्यों भैया?
मतलब आप कह रहे हैं वो खत्म करेंगे, मतलब वो सत्ता में आ रहे हैं ना?
नहीं नहीं।
बात।